आज हम लोग बनाएँगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी रात की बची हुई रोटी की चिवड़ा। अक्सर क्या होता है, रात को रोटी और चावल बच जाती है, लेकिन वो सुबह खाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। तो अब क्या करें, इस तरह से Chivda बनाकर इन्हें खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। रात की बची हुई रोटी और चावल की Chivda बनाने के लिए हम लोग ये रोटी और चावल लिए हैं। ये रात की बची हुई रोटी और चावल है। सबसे पहले क्या करें, रोटी को अच्छी तरह से तोड़ ले। देखिए इस तरह से तोड़ना है। देखिए हमारी कितनी अच्छी तरह से बारीक रोटी तोड़कर हो गया है, इस तरह से तोड़े। उसके बाद में गैस में एक कढ़ाई रखें। कढ़ाई को कम से कम पाँच से छः मिनट पहले गर्म होने दें। हम लोग इसलिए गर्म कर रहे हैं ताकि हमारे जो Chivda है हम लोग जब बनाएँगे तो वो पैन में चिपकना नहीं चाहिए। अक्सर क्या होता है, आप Chivda बनाते हो तो तुरंत पैन रखते हो और उसमें तुरंत तेल डालते हो तो Chivda चिपकने लगती है। तो इसका कारण यही है कि आप, आपकी जो पैन है या फिर कढ़ाई वो अच्छी तरह से गर्म नहीं हुई है, इसलिए पैन में चिपक रहा है। जब भी आप Chivda बनाते हैं, चावल की Chivda या फिर चावल फ्राई, तो बनाने से पहले क्या करें, पाँच मिनट पहले कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर ले, उसके बाद में इसमें तेल डालें। ये देखिए हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। कढ़ाई में तेल डाल दिए हैं। तेल भी बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, तीन से चार टेबल स्पून के करीब तेल डालें। गरम तेल में ही हाफ टेबल स्पून के करीब राई, हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा और करी पत्ता डालें। करी पत्ता ऑप्शनल है, लेकिन इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इन सबको डाल दे। इसमें ही मूंगफली डालें। मूंगफली भी ऑप्शनल है, बिना आप मूंगफली की भी बना सकते हैं। इसमें ही बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालें, तीन से चार। आप चाहे तो लाल खड़ी मिर्च भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद में ये बड़ी एक कटी हुई प्याज है, इन्हें डालें और सभी को अच्छी तरह से भून ले। देखिए इस तरह से भूनना है। सभी को अच्छी तरह से भूनने के बाद में इसमें ही स्वादानुसार नमक और वन चौथाई टेबल स्पून के करीब हल्दी पाउडर डालें और सभी को अच्छी तरह से मिला ले। हल्दी और नमक को मिलाने के बाद में इसमें ही हम लोग जो चावल लिए थे वो चावल डालें और चावल को अच्छी तरह से मिलाते हुए कम से कम एक मिनट पका लें। एक मिनट के बाद में ही इसमें हम लोग जो बारीक तोड़कर रोटी रखे थे उसे डालें। हम लोग रोटी को बाद में इसलिए डाल रहे हैं ताकि चावल में अच्छी तरह से हल्दी और बाकी के जो मसाले हैं वो अच्छी तरह से मिल जाए, इसलिए हम लोग रोटी को बाद में डाल रहे हैं और चावल को पहले डालें। चावल और रोटी डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हाई गैस में पहले दो से तीन मिनट पका लें। उसके बाद में गैस का फ्लेम लो कर दें और लो गैस में कम से कम दो से तीन मिनट फिर से पकाना है। तीन मिनट हो गया है, हमारे जो चावल और रोटी अच्छी तरह से पक गई है। इसे गर्मा गर्म ही सर्विंग बॉल में निकालें और इसे ऐसे ही खाने के लिए सर्व करें। ये ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है। इस तरह से रात की बची हुई रोटी और चावल को भी आप बहुत अच्छा बनाकर प्रेजेंट कर सकते हैं। इसी तरह से बनाएं और खाएं। धन्यवाद।